हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में बात करने वाला हूं विभिन्न पदों के बारे में। Shri Aurobindo college evening यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में विभिन्न पदों पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है, यानी परमानेंट नॉन टीचिंग के विभिन्न पदों पर आवेदन आमंत्रित हैं। इस विज्ञप्ति में विभिन्न पदों की बात करें तो लाइब्रेरियन का पद है, कुल एक पद है। यहाँ पे एज लिमिट दिया है, कैटेगरी वाइज पोस्ट दिया है, पे लेवल दिया है। तो एल टेन का पद है सत्तावन हज़ार सात सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये सैलरी है और सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के कुल एक पद हैं, एज लिमिट पैंतीस साल है, एल सेवन है, चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये सैलरी है। तबला अकम्पनिस्ट के लिए कुल एक पद है, एज लिमिट पैंतालीस साल है, एल फोर है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये पेमेंट है। लाइब्रेरी अटेंडेंट के कुल दो पदों पर आवेदन आमंत्रित हैं, एज लिमिट तीस साल है, एल वन है, अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ सैलरी है। इस विज्ञप्ति में सभी पदों पर सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की अंतिम तिथि की बात करें तो 13 अप्रैल 2022 ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की अंतिम तिथि है। इस विभिन्न पदों के लिए क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो क्वालिफिकेशन लाइब्रेरियन पद के लिए क्वालिफिकेशन में UGC नॉर्म्स अप्लीकेबल है, यानी मास्टर डिग्री में 55% मार्क्स, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में गुड एकेडमिक रिकॉर्ड है, ग्रेडिंग सिस्टम है। इसके अलावा knowledge of computerisation of library है और क्वालिफाई नेशनल लेवल टेस्ट है। इसके अलावा यहाँ पे एक नोट दिया है जो UGC नॉर्म्स के अनुसार क्वालिफिकेशन की डिमांड है। सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो यह bachelor degree from recognise university और कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस है। और किसमें एक्सपीरियंस है तो एक तो है प्राइवेट सेक्रेटरी या पर्सनल असिस्टेंट या स्टेनोग्राफर या एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट या executive secretary in government department या यूनिवर्सिटी या ऑटोनोमस बॉडी है। स्किल टेस्ट है, इसमें स्किल टेस्ट की बात करें तो dictation ten minute at average speed in सौ वर्ड पर मिनट है। इसके अलावा इंग्लिश टाइपिंग स्पीड है चालीस वर्ड पर मिनट है। और भी इसमें कंप्यूटर से संबंधित डिटेल जानकारी दिया है, जिसमें टाइपिंग स्पीड, वर्ड प्रोसेसिंग यानी एम एस वर्ड से संबंधित डिटेल जानकारी दिया है। डिजाइवर से संबंधित तबला पोस्ट के लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया हुआ है, जिसमें ग्रेजुएट यानी डिग्री इन तबला में होनी चाहिए या बारहवीं क्लास लेवल पे यदि आप हैं तो इसके साथ में तबला से संबंधित जानकारी है जो आपको डिटेल में देखना है। डिजाइवर से संबंधित डिटेल जानकारी दिया हुआ है। लाइब्रेरी अटेंडेंट की बात करें तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन में दसवीं क्लास पास लेवल पे हैं, साथ में लाइब्रेरी साइंस में सर्टिफिकेट होनी चाहिए।
डिजाइबर में सेकेंडरी लेवल पे कंप्यूटर एप्लीकेशन से संबंधित डिटेल जानकारी है। इसके अलावा बहुत सारे इसमें नोट दिया हुआ है जिसमें क्या क्या कार्य करना है इसके बारे में डिटेल जानकारी दिया हुआ है। इन सभी पदों के लिए हम सिलेबस की बात करते हैं तो इसमें सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए एग्जामिनेशन से संबंधित सिलेबस दिया हुआ है, यानी दो पेपर है इसमें। फर्स्ट पेपर है जो मल्टीपल चॉइस का है, जो दो घंटे का है, तीन सौ अंक का है और डेढ़ सौ प्रश्न पूछा जाएगा। सेकेंड पेपर डिस्क्रिप्टिव टाइप का है, तीन घंटे का है और दो सौ अंक का है। इसके अलावा आधे घंटे का स्किल टेस्ट है। और और नीचे आते हैं तो यहाँ पे सिलेबस दिया हुआ है, इसके लिए पेपर के लिए सिलेबस दिया हुआ है सारे पदों के लिए, तो आपको सिलेबस देखना है। तबला के लिए भी सिलेबस दिया हुआ है, एग्जाम पैटर्न दिया हुआ है। लाइब्रेरी अटेंडेंट के लिए भी सिलेबस दिया है जिसमें रिटन टेस्ट होगा तीन घंटे का और तीन सौ अंक का है, जिसमें लाइब्रेरी एप्टीट्यूड, जनरल अवेयरनेस से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न होगा। लाइब्रेरी अटेंडेंट के लिए लाइब्रेरी एटीट्यूड के लिए कुल पचास प्रश्न पूछे जाएंगे, सौ अंक के हैं। जनरल अवेयरनेस का पच्चीस प्रश्न है, रीजनिंग एबिलिटी का पच्चीस प्रश्न है और मैथमेटिकल एबिलिटी के लिए पच्चीस है और इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज के लिए पच्चीस है और प्रत्येक प्रश्न दो अंक का है। इस तरह से डेढ़ सौ प्रश्न तीन सौ अंक का पूछा जाएगा। यहाँ पे सिलेबस दिया हुआ है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए हम एप्लीकेशन शुल्क की बात करते हैं, तो इसके लिए हम स्क्रॉल करके नीचे आते हैं। यहाँ पे नीचे आते हैं तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से संबंधित इसमें जो फीस लग रहा है उसके बारे में डिटेल जानकारी दिया है। तो इसके लिए यहाँ पे कैटेगरी वाइज हम शुल्क की बात करते हैं तो ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क हैं। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन शुल्क हैं। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट और वुमेन कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन शुल्क नहीं लग रहा है। एप्लीकेशन शुल्क ऑनलाइन पे करना है, जिसके बारे में डिटेल जानकारी दिया हुआ है। एडमिट कार्ड डाउनलोड से संबंधित डिटेल जानकारी इसमें दिया है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। इसके अलावा इसमें एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद इसको प्रिंट आउट करना है। प्रिंट आउट करने के बाद उस पर सिग्नेचर करके इसमें जो एड्रेस दिया है उस एड्रेस पे आपको सेंड करना है। इसमें एड्रेस दिया हुआ है, उसी एड्रेस पे सेंड करना है। यहाँ पे एड्रेस दिया हुआ है, इस एड्रेस पे सेंड करना है। और जिस पोस्ट के लिए आप।